नमस्कार न्यूज नेशन पर ओकिनावा प्रजेंट सेंपियंस की जंग देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं मौनुच चहल आईपेल 2024 का मैच नमबर 22 ये मैच खेला जाएगा चैपवक स्टेडियम में अब आप समझी गए होगे चैपवक का नाम लेती एक तरफ CSK होगी तो दूसरी तरफ KKR होगी अब KKR जो जिस अंदाज में क्रिक्ट खेला है सब का दिल जीता है तीन मुकाबले और तीनों जी इते और उसके बाद लघातर दो हार हुई है अब दो हार के बाद भई इस टीम का क्या कॉंबिनियेशन हो शकता है पिच रिपोर्ट क्या है छेपवक की वह भी हम आपको बताएंगे और वैदर क्या कहेगा चेपवक का वह भी उसमें भी हम आपको बताएंगे और साथ ही साथ अगर आप फेंटेसी के दिवाने हैं तो हम आपको यह भी बताएंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे आप बना सकते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और प्लीज चैनल को यह एक और दिक्कत है मुस्तिफुजुर रहमान अब इनके अच्छे गेंदबाज थे जो विकेट्स लेते थे तीन मैचों में साथ विकेट्स थी इस गेंदबाज के पास लेकिन वीज टूनामेंट वापस लोट गए बंगलादेश अब ऐसे में इनका जो पेस अटेक है वो मिशल शिवम दूबे जो की इंपक्ट प्लेयर आते और इंपक्ट डालते हैं रवेंदर जड़ेजा अभी हर्फन बोला खिलाडीतों हैं लेकिन इनको बैट्स भी अच्छा करना पड़ेगा MS धोनी जो की विकट कीपर बैट सबन होंगे दिपक चाहर तुशार देश पांड़े और महीश दिक्षना ये पोसिबल प्लेइंग 11 है CSK की बात करें तो लेकिन CSK की दिक्कत यह है कि पिछला मैंस हमने जब देखा था और उससे पहले डेली के साथ भी MS धोनी क्यों नहीं उपर आते अब DC के साथ उन्होंने 16 गिंदों में 37 बना दिये अब दिक्कत यह है कि रविंद्या जड़ेजा पहले आ जाते हैं डेली मिचल से भी अब इनकी जो बैटिंग लाइन अफ है ना उसमें वो छेड़ खानी कर रहे हैं जो मुझे तो पसंद नहीं आई मुझे तो रास नहीं आई आद भी पता सकते हैं कि जो इनका बैटिंग सेट अप बैटिंग लाइन अप है उसके साथ ही खेलें तो बहतर होगा क्योंकि मिचल को तोड़ा उपर खिला सकते हैं MS धोनी नंबर आठ पर आते बताईए अब नंबर आठ के बज़ए नंबर पांच नंबर छे पर इनफेक्ट आ सकते हैं मैं तो यह चाहता हूँ कि नंबर तीन पर ही आ जाए रहाने की जगे क्योंकि अगर इस टीम को अच्छा करना है तो क्योंकि दो हार हो चुकी है एक और हार कहीं ना कहीं वो टॉप फोर में जाने की उमीदों को जटका दे सकती है और CS के लिए बड़ा इंपोर्टन होगा यह गेम क्योंकि अगर यह मैच जीतेंगे तो इनकी उमीदें टॉपर में जाने की होगी क्योंकि सामने जो ऑपनेंट है बड़े खुंकार बैट्समेन है वहाँ पर बड़ा खतरनाक बैटिंग लाइनप है वहाँ पर 3-3 मुकाबले जीते हैं आंद्रे रसल इनके सबसे खतरनाक बैट्समेन है तो नजर डालते हैं वह 3-3 मैच जीतकर क्या विनिंग कॉंबिनेशन के साथ जाएगा इस KKR देख लेते हैं KKR की पॉसिबल प्लेइंग लाइन पर नजर डाल दें तो फिल सॉल्ट जो की बहतरीन बैट्समेन है विकेट कीपर भी इस टीम के उसनुई लारेन क्या गजब का खेल दिखाया है उन्होंने इस बार और वैंकटेस आयर स्रेयर सायर जो की कैप्टन इस ट टीम नजर आ रही है क्योंकि यहां पर आपको मैच विनर मिलेंगे आंद्रे रसल जो सिंगल हैंडल दी मैच इता सकते हैं अंग क्रिश रगुवांशी ने तो सबका दिल जीता है यंग टैलेंट ने बड़ा इंप्रेस किया है और इसके साथ ही साथ अगर ऑपनर देखोग सही यूज करते हैं दोनों बैट्समन तो ऐसे में जो CSK की गेंदबाजी है उसको थोड़ा चोकरना रहना पड़ेगा क्या चेंजिज हो सकते हैं वो उस पर भी हम आपको बताएंगे लेकिर उससे पहले जान लेते हैं कि दोनों टीम को हैड टो हैड रिकोर्ड क्या कहता है कोन टीम आगे है वो भी एक बार देख लेते हैं CSK के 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 आर में कुल 29 मुकाबले खेले जा चुके हैं चैने सुबह किंग्स ने 18 मुकाबले जीते हैं कोलकता नाइट राइडर्स ने 10 मुकाबले जीते हैं और एक मैच का रिजल्ट नहीं आया है यानिके अब आप देखो के तो CSK थोड़ी सी ओन पेपर अच्छी टीम लगती है लेकिन फिर भी CSK को अगर ये मुकाबला जीतना है तो इस टीम को as a unity और potential पर खेल दिखाना पड़ेगा ना सिर्फ strong middle order है इनका हम मानते हैं जहां पर शियम दूबे होंगे डैल मिचल होंगे रवेंदर जड़ेजा इनफेक्ट अच्छी बैटिंग करते हैं लेकिन इनके रिए crucial होगा जी ओपनिंग कैसा देते हैं रितुराज गायकवाड और talented batsman रचिन रविंदर अगर उन्होंने अच्छा start दे दिया फिर इस टीम के बले-बले है क्योंकि आने वाले जो batsman है वो अच्छा करते हैं लेक अबला चैनली के चपोक स्टेडी में खेला जाएगा यहां की पिछ की बात करें तो यहां पर स्पिंद्रों को काफी मदद मिलती है क्योंकि पिछ काफी स्लो रहने वाली है इस वजह से टीमें ज्यादतर तीन स्पिन की अंदवाजों के साथ खेल सकती है यह पिछ बले-ब बड़ी है जिससे यहां बड़े शोट्स लगाना थोड़ा मुश्किल है आंकडों की माने तो इस पीच का जो एवरेज स्कोर है वो सिरफ 160 का है तो ऐसे में जो टॉस जितकर बले-बाजी करने का फैसला एक अच्छा साबित हो सकता है तो दिखिए स्लो विकिट रहने वाल फुट वर्क होगा जो स्पिन को अच्छा टैकल करेगा वो लंबी पारी खेल सकता है इनिको पेस कर सकता है ऐसे में डेरल मिचल से बड़ी उमीदे होंगी वो अच्छा खेलते हैं और उस तरफ से देखें तो स्रेयर शेयर इसको भी रन बनाने पड़ेंगे क्योंकि वैदर कहीं न कहीं क्रिकेट फैंस के सपनों पानी ना फेर दे तो वैदर पर एक नज़र लाते हैं सोंवार कोई मुकाबला खेला जाएगा चैनने का अगर टेंपरेसर की बात करें तो 28-34 डिगरी के आसपास रहने की उमीद है मैच में बारिश की कोई संभावना नहीं है बढ़ती नमी और गर्मी कारण फैंस को थोड़ी दिखतों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन फिर भी दोनों टीमों के बीचे एक अच्छा कॉंटेस्ट आपको देखने को मिल सकता है तो एक गुड नियूज है कि वैदर अच्छा रहेगा मौसम बिलकुल साफ रहेगा दोनों टीमों के बीच एक रोमांसक मुकाबला देखने को मिल सकता है ऐसे में अगर आप फैंटेसे टीम बनाना चाहते हैं तो मेरी तो यह राय है कि डैरल मिचल को आप कैप्टन बना सकते हैं और वाइस कैप्टन अगर आपको बनाना है तो मैं स्रेश अईयर पर ही दाउ बना सकते हैं और यह अच्छा मकाबला देखने को मिलेगा दोनों टीमों के बीच लेकिन कहीं ना कहीं आपको एक जीच माननी पड़ेगी कि CSK के लिए यह मैच बड़ा इंपोर्टन है क्योंकि लगातर दो हर अब ऐसे में अगर यह मैच जीतते हैं तो टौप और की चार के चार मैच जीत चुकी है, केके यार नंबर दो पर है, तीन की तीन मुकाबले जीत चुकी, बाके टीम में भी अच्छा कर रही है, तो ऐसे में CSK को अच्छा करना पड़ेगा और उसके लिए सबसे इंपोर्टेंट होगा, मुझे तो ऐसा लगता है, MS धोनी को उपर आ करता है, MS धोनी को अच्छा करा रही है, तो एक करता है, मुझे तो और उसमत्स वादास का रही है, मुझे तो लेट मुझे तो लगता है, सबसार है, या जा। खूनी को मुझे सफ़ले चार आचार है, कि जीत उसके तो ऑटार आगए, तो